Hi friend, this is AJ, you are watching Body Dentist. तो देखिए जी, जैसा कि मैंने आप लोगों के साथ पहले एक diet plan शेयर किया था कि 10 डेज में 8 केजी आपने weight loss करना है, लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ vegetarian diet plan शेयर करूंगा, क्योंकि काफ़ी लोग जो है वो Vegetarian भी हैं, जितनी भी मेरी फैमिली है उसके साथ जुड़ी हुई है Vegetarian है। तो Vegetarian डाइट में क्या होने वाला है कि 10 दिन में हम 9 केजी weight loss करने वाले हैं, क्योंकि Vegetarian डाइट में आपका वेट थोड़ा ज़्यादा लूज होता है, यानी कि 24 आवर्स, 7 डेज 24 आवर्स आपका वेट जो है वो लॉस होता रहेगा। इसमें हम क्या करने वाले हैं, क्वालिटी जो है ना, क्वालिटी वेट लूज करेंगे, ताकि आपकी एक बॉडी में एक क्वालिटी नजर आए। ये नहीं कि आपको जो भी कोई देखे आपको बोले ये क्या किया, अपनी क्या हालत बना ली है, बल्कि आपको देखे तो आपको बोले आप फिट हो गई हैं या आप फिट हो गए हैं। तो ये फीमेल्स भी कर सकती हैं, मेल्स भी, दोनों कर सकते हैं। तो मैं भी आपको diet plan बताऊंगा आपने क्या करना है। इसके बाद मैं वर्कआउट शेयर करूंगा, जो इससे पहले diet plan मैंने शेयर किया था वो, और जो अभी Vegetarian शेयर कर रहा हूँ, ये दोनों लोग जो हैं वो मेरा जो न्यू वर्कआउट आएगा मैं इसके बाद शेयर करूंगा, वो इन दोनों ने फॉलो करना है, फॉलो करना है। वो इसलिए वीडियो लेट हुई है कि मैंने आपको उस वीडियो में भी बताया था कि आप ये diet plan अपने पास रेडी रखें, चीज़ें ला के रख लें अपने पास, नोट डाउन कर लें, ताकि नेक्स्ट जो वर्कआउट आएगा जो ही आपने साथ ही डाइट स्टार्ट करनी है और वर्कआउट को स्टार्ट कर देना है। तो चलिए आइए diet plan को स्टार्ट करते हैं। मैं आपको बताता हूँ आपने कौन सी vegetarian diet plan करना है। चलिए जी, आपका pure vegetarian diet plan start करते हैं। तो सबसे पहले आपने फैट लूज ड्रिंक से स्टार्ट करना है, जो कि मैं आपको हमेशा देता हूँ। ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती है आपके मेटाबॉलिज्म को फास्ट करने में, आपका पूरा फैट लूज प्रोसेस जो है उसको फास्ट करने में, आपकी बॉडी को एक क्वालिटी देने में, एक क्वालिटी फैट लूज करने में। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, रात को आपने सोने से पहले एक गिलास पानी लेना है, उसमें आपने एक चम्मच मेथी दाना डाल देना है। मेथी दाना डाल के, अगर मेथी दाना किसी को नहीं पता तो गूगल पे सर्च कर सकता है। एक गिलास आपने रात को सोने से पहले पानी लेना है, उसमें एक चम्मच आपने मेथी दाना डालना है और एक इंच आपने उसमें दालचीनी डाल देनी है। डाल के उसको कवर करके आपने रख देना है। सुबह उठते साथ सबसे पहले आपने खाली पेट जो है वो ड्रिंक इस्तेमाल करना है, फैट लूज जो फैट कटर ड्रिंक मैं आपको बता रहा हूँ। इसके बाद आपका ब्रेकफास्ट आ जाता है। आपने तकरीबन 15 मिनट बाद अपना ब्रेकफास्ट कर सकते हैं। ब्रेकफास्ट में आपने क्या करना है, 2 पीसेस ब्राउन ब्रेड के होंगे, एक बोल आपका होगा मिक्स वेजिटेबल्स का। मिक्स वेजिटेबल्स आपकी कौन कौन सी होंगी, आपकी पालक होगी, आपकी शिमला मिर्च होगी, आपकी गाजर यानी कि कैरेट होगी, आपके मटर होंगे। ये चीजें आपने स्टीम कर लेनी है। अब इसको आपने स्टीम किस तरीके से करना है, इसमें क्या क्या चीज ऐड करनी है, इसमें आपने हल्दी ऐड करनी है, काली मिर्च ऐड करनी है, नमक करना है, अदरक करना है, लहसुन करना है, इसके अलावा प्याज करना है, इसके इसके अलावा जो है उस उसके अलावा आपने जो है इसको पका लेना है। आपने क्या करना है, इसमें हाफ स्पून या एक स्पून आपने एप्पल साइडर की भी डाल लेनी है। इसके ये आपने इस तरीके से जो आपकी मिक्स वेजिटेबल्स हैं वो आपने बना के अपने ब्रेकफास्ट में इस्तेमाल करनी है। 2 piece brown bread, mix vegetables का बोल और एक कप ग्रीन टी, ये आपका ब्रेकफास्ट हो गया। इसके बाद आपने क्या करना है, 12 से 1 के दरमियान आपने एक आपने एप्पल लेना है, उसके साथ आपने ग्रीन टी पीनी है। ये कॉम्बिनेशन जो है बहुत अच्छा है फैट लॉस के लिए, ये आपने लाजमी करना है। इसके अलावा लंच आ जाता है। लंच में आपने क्या करना है, आपने वेजिटेबल सूप पीना है। अब आपने वेजिटेबल सूप किस तरीके से बनाना है, किन किन वेजिटेबल्स का बनाना है वो सुन लें। इसके लिए आपको मटर चाहिए, शिमला मिर्च चाहिए, इसके अलावा आपको कैरेट यानी कि गाजर चाहिए, इसके अलावा आपको कॉर्न्स यानी कि आपको जो छल्ली होती है ना, छल्ली, उसके दाने कॉर्न्स जो होते हैं, स्वीट कॉर्न्स जिसे हम कहते हैं। इसमें आपने अदरक डालनी है, काली मिर्च डालनी है, नमक डालना है, अगर सोया सॉस है तो डालने, नहीं है तो डजेंट मैटर। इसके अलावा आपने हाफ चम्मच एप्पल साइडर की इसमें डाल लेनी है। डाल के आपने इसको, इसका सूप बना लेना है। सूप बना के आपने दो पीस ब्राउन ब्रेड के लेने हैं और दो उस ब्राउन ब्रेड जो है उस पर आप पीनट बटर भी लगा के खा सकते हैं, अगर नहीं खा सकते तो आप ऐसे ही खाएं। ज़ाहिर बात है पीनट बटर लगा के खाएंगे तभी आपको फ़ायदा होगा। इसके बाद आपका ब्रेक आ जाता है, फिर आपने पाँच से छः के दरमियान एक एप्पल और एक ग्रीन टी मस्ट लेनी है। अब आपका रात को डिनर आ जाता है। टाइमिंग आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा, क्योंकि अगर मैं टाइम आपको बताता हूँ तो फिर आपको मुश्किल होती है। डिनर में आपने 60 ग्राम वाइट राइस लेने हैं मिक्स वेजिटेबल के साथ, यानी कि 60 ग्राम आपने वाइट राइस यानी कि बॉइल्ड राइस जो है वो आ गए, उसके ऊपर आपने थोड़ी सी वेजिटेबल्स डाल लेनी है, डाल के उसको मिक्स करना है, मिक्स करके आपने खा लेना है। रात को सोने से पहले आपने एक गिलास पानी का लेना है, उसमें एक चम्मच जो है, एक गिलास से यानी कि थोड़ा सा आपने कम, आधे गिलास, हाफ गिलास से थोड़ा सा ज़्यादा लेके आपने उसमें एक चम्मच जो है इसबगोल की डालनी है। डाल के ऊपर उसको अच्छी तरीके से मिक्स करना है, यानी कि आपने 10 से 15 सेकंड के लिए इसको मिक्स करना है। मिक्स करके आपने वो पी लेना है, वो पी के आप सो जाएं। सेम आपकी अगले डे जो है वो रूटीन होने वाली है। वर्कआउट की टाइमिंग जो है वो मैं आपको जब वर्कआउट की वीडियो लेके आऊँगा उसमें बताऊंगा। इस वीडियो को शेयर आपने मस्ट करना है अगर चाहते हैं कि अच्छे से अच्छे प्लान आए। जितनी आप इस वीडियो को शेयर करेंगे मुझे मोटिवेशन मिलेगी, सब्सक्राइबर हमारे बढ़ेंगे, तो उतनी ज़्यादा मैं वीडियोस लेके आऊँगा। इसके अलावा इस वीडियो को लाइक करके अगर चैनल पर न्यू चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर मस्ट क्लिक करना, इस वीडियो को शेयर करना ना भूलना। फिर कह रहा हूँ नीचे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा इंस्टाग्राम का, वहाँ पे जाके फॉलो करें, कोई क्यूरी है वहाँ पे डाल दें, अगर उसका जवाब देना हुआ तो मैं आपको ज़रूर दूंगा। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, गुड बाय।